कन्या राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आपके आसपास रहता है यह आठ बड़ा देवता कौन है, जान लो। अगर आज नहीं देखोगे तो जीवन भर पछताते रह जाओगे। हम आपको यह वीडियो अंत तक देखने के लिए नहीं कहेंगे, लेकिन हां, इतना जरूर करेंगे। यह वीडियो आप सभी के लिए रामबाण साबित होगा। जो इसे नजरअंदाज करेगा वह जीवन भर पछताएगा। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। हमेशा आपके आसपास घूमता रहता है या आठ देवता। यह आठ देवता कौन है इसके बारे में आपको अभी तक पता नहीं चला है। आप हमेशा इसके संकेत को देखते हैं लेकिन इसे नजरअंदाज कर देते हैं। यह देवता आपको मालामाल करने आए हैं, लेकिन आपने जो गलती पहले किया है वह गलती अगले तीन दिनों के अंदर भी करोगे तो आप सभी का जीवन तबाह और बर्बाद हो जाएगा। मात्र तीन दिन का ही समय बचा है। दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें, यह आठ देवी देवता आप सभी के जीवन से नाराज होकर चले जाएंगे। यदि आप इनकी संकेत को नजरअंदाज कर देंगे तो इसीलिए वीडियो को आज ध्यान से देखिएगा। यदि आप चाहते हैं कि यहां देवी देवता आपके ऊपर हमेशा अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें तो अपने जीवन के महत्वपूर्ण समय में से थोड़ा सा कीमती समय निकालकर इस वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा। इस वीडियो में जो सच्चाई आप सभी को सुनने को मिलेगा, सच्चाई सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। इस बात की गारंटी है दोस्तों। न जाने आपने कितना समय दोस्तों के साथ गप्पे मारने में उड़ा दिए होंगे, लेकिन अगर पांच मिनट का समय भी इस वीडियो को आप दे देंगे तो आप सभी का किस्मत चमकने से कोई रोक नहीं सकता है। आपकी दुश्मन आपके पैरों पर गिर जाएंगे। हालांकि दुश्मन बहुत ज्यादा शक्तिशाली आपके बन रहे हैं, लेकिन उसका एक भी नहीं चलेगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि यहां आते देवी देवता आपके आसपास ही रहता है। यदि आप इसकी संकेत को पहचान जाएंगे तो यह आपके जीवन में वास करने लगेगा और आपके जीवन से यह कभी दूर नहीं जाएगा। जी हां दोस्तों, आपके जीवन के ऊपर इस शक्ति का हाथ है और यही शक्ति आपको हर कार्य में साथ दे रही है। बहुत सारे ऐसे कार्य हैं जो असंभव सा था आप सभी के लिए, लेकिन वह कार्य भी संभव हो गया है। सब इन देवताओं का आशीर्वाद है दोस्तों, इसलिए समय निकालकर वीडियो को देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। एक बड़ी शक्ति प्रवेश कर चुकी है और आपका किस्मत सूरज की तरह चमकने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, जिन लोगों का बुरा नजर आपके एवं आपके घर परिवार के ऊपर पड़ा है, जिन लोगों ने आपको बर्बाद करने के लिए साजिश रच था, जिन लोगों ने आपको जान से मारने की प्लानिंग किया था, अब उनका उल्टी गिनती शुरू होने वाला है। अब उनका खुशियों का अंत होने वाला है।
मित्रों, अब उनकी खुशियां ज्यादा देर तक नहीं टिकेगी, उनका खुशी पल भर में खत्म हो जाएगा। एक झटके में वह व्यक्ति रोड पर आ जाएगा और आपको बहुत बड़ा और भयंकर खुशखबरी मिलेगा। बस आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना है। मित्रों, आपको बता दें, मैं अपना दिव्य दृष्टि से देख पा रहा हूं कि आप एक सीधे साधे इंसान हैं, आप बहुत सच्चे इंसान हैं। इसीलिए मित्रों, आपके ऊपर यह एक शक्ति मेहरबान हो चुकी है और आपके घर में प्रवेश कर चुकी है। मित्रों, आपको बता दें, यह शक्ति आपको मालामाल कर देंगे और जो व्यक्ति आपके लिए हमेशा बुरा सोच रखता है, जो व्यक्ति आपको बर्बाद करना चाहता है, उस व्यक्ति को यह शक्ति बर्बाद करके रख देगी। इस बात की फुल गारंटी है, क्योंकि मित्रों, यह जो शक्ति आपके घर में प्रवेश कर चुकी है, यह शक्ति कोई साधारण शक्ति नहीं है। यह शक्ति आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल कर रख देगी। मित्रों, इस शक्ति के बारे में जब आप पूरा सच्चाई सुनेंगे तो आपका शरीर थर-थर कांपने लगेगा। मित्रों, आपको बता दें, ईश्वर के प्रति आप बहुत विश्वास रखते हैं, लेकिन कभी-कभार आपके जीवन में जब कोई बड़ी-बड़ी समस्याएं आती हैं तो आप उस समय ईश्वर के प्रति अपने आस्था को खोने लगते हैं। आप ईश्वर के ऊपर से भरोसा तोड़ देते हैं, लेकिन अगले ही पल आप ईश्वर से फिर प्रार्थना करने लगते हैं। ईश्वर से आप क्षमा मांगने लगते हैं, ईश्वर से आप माफी मांगने लगते हैं कि जो भी गलती हमसे हुई है उसे माफ करना, ऐसा गलत फिर दोबारा कभी नहीं करूंगा। और ईश्वर तो होते ही है दयालु, जो अपने भक्तों को तुरंत माफ कर देते हैं। और इसीलिए मित्रों, अब आपको जीवन की सारी खुशियां इस देवी की आशीर्वाद से मिलने वाला है। अब आपका जीवन में एक नया उजाला देखने को मिलेगा, आपका जीवन का खुशियां दुगनी होने वाला है। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं मित्रों, समय बहुत कम बचा है। अगले बहत्तर घंटे के अंदर आपके साथ बहुत बड़ा और भयंकर घटना होने वाली है। जी हां मित्रों, इस घटना के बारे में सुनकर आपका रातों का नींद उड़ जाएगा। मित्रों, पहली बार आपके जीवन में ऐसा भयानक घटना होने जा रहा है कि कलयुग की सबसे बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। जी हां मित्रों, डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आपके जीवन में जो घटना घटित होने वाला है वह घटना आपके लिए बहुत शुभ रहने वाला है। इस घटना से आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगी। मित्रों, आपको बता दें, आपके ऊपर यह एक दिव्य शक्ति मेहरबान हो चुकी है। यह एक दिव्य शक्ति आपके ऊपर प्रसन्न हो चुकी है और यह देवी आपको कुछ देना चाहती है। मित्रों, अगर आप इस इनकार कर देंगे तो आपको जिंदगी भर खून का आंसू रोना पड़ेगा, जिंदगी भर आपको पछताना पड़ेगा। ना मित्रों, आपको बता दें, पिछले पांच सालों से यह दिव्य शक्ति आपके ऊपर मेहरबान है। पिछले पांच सालों से यह दिव्य शक्ति आपके एवं आपके पूरे परिवार के ऊपर नजर रख रही है। मित्रों, आपको बता दें, हर दुख सुख में यह दिव्य शक्ति आपके साथ रहती है और अब यह दिव्य शक्ति आपका कर्मों का हिसाब करने वाली है तथा आपका कर्मों का फल आपको देने वाली है। मित्रों, पिछले पांच सालों के अंदर आप जो कर्म किए हैं उसका फल अब आपको मिलने वाला है। जी हां मित्रों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ऐसा ही कुछ अब आपके साथ होने वाला है। इसलिए मित्रों, ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। मित्रों, इस ज्योतिष कार्यक्रम को मजाक समझने की गलती मत करना। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, आपके साथ यह एक भयंकर घटना हर हाल में होकर रहेगा। दुनिया का कोई भी ताकत इस घटना को होने से नहीं रोक सकता है। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। मित्रों, यह घटना आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल कर रख देगी। यह घटना आपकी जिंदगी में चार चांद लगाकर रख देगी। ऐसी भयानक घटना आपके जीवन में होने वाला है। इसलिए मित्रों, ज्योतिष कार्यक्रम के बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना। मित्रों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर दें। साथ ही मित्रों, जो भी व्यक्ति प्रभु श्री राम का सच्चे भक्त इस ज्योतिष कार्यक्रम को देख रहे हैं, वे सभी लोग नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में श्रद्धा भाव से पांच बार जय श्री राम जय श्री राम अवश्य लिखें। प्रभु श्री राम का आशीर्वाद आपके एवं आपके पूरे परिवार के ऊपर बना रहेगा। मित्रों, आपको बता दें, यह एक देवी आपके ऊपर मेहरबान हो चुकी है। इस देवी के आशीर्वाद से आपके जीवन में कुछ भयानक घटना होने वाला है। इस देवी के आशीर्वाद से अब आपका जीवन बदलने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, इस देवी के आशीर्वाद से आपको संसार की सारी खुशियां मिलने वाला है। जिस चीज के लिए आप सालों से तड़प रहे हैं, वह चीज आपको अब मिलने वाला है। जी हां मित्रों, ऐसा भयानक चमत्कार अब आपके साथ होने वाला है। मित्रों, कलयुग में पहली बार ऐसा भयानक चमत्कार होने जा रहा है। ऐसा चमत्कार आज तक किसी के साथ नहीं हुआ है। आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत किस्मत वाले हैं जो आपके साथ ऐसा भयानक चमत्कार होने जा रहा है। मित्रों, आपको बता दें, धन की देवी माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश कर चुकी है और धन की देवी माता लक्ष्मी की आशीर्वाद से अब आपको संसार की सारी खुशियां मिलने वाला है। धन की देवी माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको करोड़ों का संपत्ति हाथ लगेगा। अब आप ढंग से मालामाल हो जाओगे, इस बात की फुल गारंटी है मित्रों। अगले बहत्तर घंटे के अंदर यह एक छोटी सी चीज मंदिर में दान कर देना मित्रों, फिर देखना आपका जिंदगी में जो बड़ा चमत्कार होगा उसे देखकर आप खुशी से गदगद हो जाएंगे।
मित्रों, आपको बता दें, ऐसा चमत्कार होगा कि आप कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। मित्रों, यह चमत्कार आपका जिंदगी बदलकर रख देगा। जी हां मित्रों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। ऐसा ही बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। बस आपको यह एक छोटी सी चीज मंदिर में दान कर देना है, क्योंकि मित्रों, आपका कुंडली में महासंयोग का निर्माण हो चुका है। इसलिए मित्रों, अगले बहत्तर घंटे का समय आपके लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ और पवित्र समय साबित होने वाला है। मित्रों, इतना सर्वश्रेष्ठ और महत्वपूर्ण समय हर एक व्यक्ति को नहीं मिलता है। आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत किस्मत वाले हैं, जो आपके लिए इतना अच्छा और पवित्र समय का निर्माण हो चुका है। मित्रों, आपको बता दें, अगले बहत्तर घंटे का समय इतना शक्तिशाली समय रहेगा कि आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा। जी हां मित्रों, आपका कुंडली में ऐसा बड़ा बदलाव हो चुका है और मंगल ग्रह ने ऐसी चाल चली है कि आपके जीवन का सारा दुख दर्द समाप्त हो जाएगा। आपका जीवन का सर परेशानी खत्म हो जाएगा। आपका जीवन में एक भी दुख तकलीफ देखने को नहीं मिलेगा। आपकी जीवन की हर एक परेशानी का अंत हो जाएगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। मित्रों, आपको बता दें, जिस चीज के लिए पिछले कई सालों से आप तड़प रहे थे, वह सारी चीजें अब आपका कदमों में होगा। अब आपको धन दौलत से जुड़ी कोई भी परेशानी नहीं होगा। धन दौलत से जुड़ी कोई भी समस्या आपको अब नहीं होने वाला है। पूरी दुनिया अब आपकी तरक्की देखकर ताली बजाएंगे। ऐसी तरक्की अब आप करने वाले हैं, ऐसी बड़ी कामयाबी अब आप हासिल करने वाले हैं। मित्रों, अब आप करोड़पति बन जाओगे, इस बात की गारंटी है। मित्रों, अगर आप कर्ज से परेशान हैं या फिर कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई परेशानी चल रहा है या फिर घर में किसी बात को लेकर वाद विवाद की स्थिति बनी हुई है, तो उन सभी से अब आपको छुटकारा मिलेगा। अगर काफी दिनों से नौना हासिल करने के लिए मेहनत कर रहे हैं लेकिन आपका नौकरी नहीं लग पा रहा है, तो यह भी समस्या आपकी दूर होगी। संतान का सुख जिस व्यक्ति को नहीं मिल रहा है, उसे संतान का सुख प्राप्त होगा। यूं कहे तो देखते ही देखते आपकी सभी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। आपके जीवन में एक भी परेशानी देखने को नहीं मिलेगा। आपका जीवन का सारा दुख दर्द समाप्त हो जाएगा। आपका जीवन का हर एक परेशानी जड़ से खत्म हो जाएगा और देखते ही देखते आप अपने मोहल्ले का सबसे अमीर आदमी बन जाओगे। आप अपने मोहल्ले का सबसे धनवान व्यक्ति बन जाओगे। मित्रों, आपको बता दें, अब आपको दूसरों के सामने हाथ फैलाने की आवश्यकता नहीं है। देखते ही देखते आपके जीवन की सारी समस्याएं गायब हो जाएंगी। और सबसे खास बात, देवों का देव महादेव जी आपके ऊपर प्रसन्न हो चुके हैं। इसीलिए मित्रों, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुलने वाला है तथा भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से दुनिया की सारी खुशियां आपको मिलने वाला है। बस आपको यह एक छोटी सी चीज किसी भी मंदिर में जाकर दान करके आ जाना।
फिर देखना मित्रों, आपका जीवन में जो बड़ा चमत्कार होगा उसे देखकर आपका घर परिवार खुशी से झूम उठेगा। मित्रों, आपका जीवन में एक बहुत बड़ा परिवर्तन होगा, बहुत बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन आपके जीवन में होगा। मित्रों, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं, मेरा बात मजाक समझने की, की गलती मत करना, बहुत महंगा पड़ेगा। मित्रों, आपको बता दें, अगर आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देख लेंगे तो आपकी जीवन की सारी परेशानी खत्म हो जाएगी, आपकी जीवन की सारी तकलीफ खत्म हो जाएगा। क्योंकि मित्रों, आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं, यह कोई साधारण बात नहीं है। मित्रों, आपको बता दें, आज जो महत्वपूर्ण बात आपको बताने जा रहे हैं, यह बात प्राचीन कालों से चली आ रही है, लेकिन यह बातें हर एक इंसान को पता नहीं है। यह बातें जी भी इंसान को पता है। वह इंसान आज महल में राज कर रहे हैं, वह इंसान बिल्कुल भी गरीब नहीं है, वह इंसान धन से मालामाल है। मित्रों, आपको बता दें, आज जो जानकारी आपको बताने जा रहे हैं, प्राचीन काल के हमारे आर्ष मुनियों के द्वारा खोजी गई विद्या है। यह विद्या जो भी व्यक्ति प्राप्त कर लेगा, उसका जीवन का सारा दुख दर्द समाप्त हो जाएगा, उसका जीवन का सारा परेशानी खत्म हो जाएगा। मित्रों, आपको बता दें, आज का यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण है। इसीलिए मित्रों, इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा आखिरी तक देखना। मित्रों, यह ज्योतिष कार्यक्रम आपका जिंदगी बदल कर रख देगा। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपकी जीवन की सारी कष्ट समाप्त कर देगी और जो व्यक्ति इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक नहीं देखेगा, वह जिंदगी भर खून का आंसू रोएंगे। यह बात आप लिख करके रख लो मेरे प्या प्यारे मित्रों। ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर दें। और जो भी व्यक्ति इस चैनल पर पहली बार आए हैं, वे सभी लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपको इस चैनल के माध्यम से रोजाना ज्ञानवर्धक जानकारी सुनने को मिलेगा। मित्रों, बहुत बहुत बधाई हो, आपका खुल गई किस्मत का द्वार, मिल गया किस्मत का चाबी। बस यह एक काम कर लो, आपकी जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। मित्रों, आपको बता दें, आपकी जाति के राशि वालों के लिए यह एक चीज का बहुत महत्व है। अगर आप यह एक चीज मंदिर में जाकर दान करके आ जाते हैं तो आपका जीवन बदल जाएगा। क्योंकि मित्रों, यह एक चीज मंदिर में दान करने से आपका जीवन में सकारात्मक ऊर्जा आ जाएगा।
आपका जीवन में सकारात्मक बदलाव आ जाएगा तथा आपको चारों तरफ से खुशखबरी ही खुशखबरी मिलने लगेगा। आपको चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां मिलेगी। जी हां मित्रों, आपको बता दें, इतनी खुशियां आपको मिलेगी कि आप कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। जी हां मित्रों, इतनी सारी खुशियां आपको बाबा भोलेनाथ के आशीर्वाद से मिलेगा। मित्रों, आखिर वह कौन सी चीज है जिसे मंदिर में दान करने के बाद आपका जीवन पूरी तरह से बदल सकता है? आई उसके बारे में हम लोग जानते हैं मित्रों। अगले बहत्तर घंटे के अंदर आपको हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर दान करके आ जाना है। जी हां मित्रों, आपको बता दें, अगर अगले बहत्तर घंटे के अंदर हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर जाकर दान करते हैं तो आपकी जीवन की सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी, आपकी जीवन की सारी परेशानी खत्म हो जाएगी। क्योंकि मित्रों, प्रभु श्री राम का भक्ति हनुमान जी खुद चलकर आपके घर आने वाले हैं और आपकी जीवन की सारी समस्याओं का अंत करने वाले हैं। इसीलिए मित्रों, अगले बहत्तर घंटे के अंदर हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर जाकर अवश्य दान करें। आपकी जिंदगी स्वर्ग जैसा सुंदर हो जाएगा, इस बात की मैं आपकी गारंटी देता हूं। मित्रों, आपकी मौत का जाल बिछा रहा है, समय रहते सावधान हो जाइए मित्रों। आपके घर में ही छुपा है यह दो लोग जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। जी हां मित्रों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, यह दो लोग आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। समय रहते सावधान हो जाइए, क्योंकि मित्रों बहुत कम समय बचा हुआ है। मित्रों, आपको बता दें, यह दोनों लोग मिलकर आपको जान से मारना चाहता है। यह दोनों लोग मिलकर आपका घर परिवार को बर्बाद करना चाहता है। और इसीलिए मित्रों, यह दोनों लोग मिलकर रोज रोज एक तांत्रिक बाबा से मिल रहा है, रोज रोज एक तांत्रिक बाबा से मिलकर जादू टोना सीख रहा है, तंत्र मंत्र का विद्या सीख रहा है। क्योंकि मित्रों, यह दोनों लोग मिलकर आपके ऊपर जादू टोना करने वाले हैं, आपके ऊपर जानलेवा हमला करने वाला है। इसलिए मित्रों, समय रहते सावधान हो जाइए, वरना मित्रों आपका जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। मित्रों, आखिर कौन है यह गद्दार जो आपका जिंदगी बर्बाद करना चाहता है, इसके बारे में एक एक जानकारी आपको विस्तार से देने वाले हैं। आपका दुश्मन का एक एक पोल खोलकर रख दूंगा। बस आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना मित्रों। आज का यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण, ऐसा ज्योतिष कार्यक्रम बार बार नहीं बनता है, इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिस मत करना मित्रों। ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर दें। साथ ही मित्रों, आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाएं। इस चैनल पर आपको रोजाना ज्ञानवर्धक जानकारी सुनने को मिलेगा मित्रों।
आपको बता दें, आपका यह जो दुश्मन है बहुत शातिर है। यह दोनों दुश्मन बहुत चालाक हैं, लेकिन मित्रों अब आपका दुश्मन की चालाकी नहीं चलेगा, क्योंकि मित्रों न्याय का देवता भगवान शनिदेव महाराज जी आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं। इसलिए मित्रों भगवान देव महाराज के आशीर्वाद से आपकी जीवन की सारी समस्याएं अब खत्म होने वाला है और आपका दुश्मन का हिसाब किताब होने वाला है। यूं कहें तो आपका दुश्मन का जिंदगी समाप्त होने वाला है। अब आपका दुश्मन का जिंदगी में अंधेरा छाने वाला है, क्योंकि मित्रों दुश्मन ने जो पाप किया है उसका सजा अब आपका दुश्मन को मिलकर रहेगा। मित्रों आपको बता दें, आपका दुश्मन ने आपको पिछले पांच सालों से बहुत ज्यादा परेशान किया है। आपका दुश्मन ने पिछले पांच सालों से आपको बहुत सताया है, लेकिन मित्रों अब दुश्मन का हेकड़ी निकल जाएगा, क्योंकि मित्रों भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद दुश्मन के साथ एक भयंकर घटना होने वाला है, जिससे दुश्मन का पूरा परिवार रोड पर आ जाएगा। मित्रों मुझे पता है आपके जीवन में बहुत सारी परेशानी चल रही है, आपका जीवन बहुत परेशानी में गुजर रहा है, लेकिन मित्रों यकीन मानिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखने के बाद आपकी जीवन की सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, आपकी जीवन की सारी समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएंगी। यह बागेश्वर धाम की गारंटी है मित्रों। अब आपके ऊपर किसी भी प्रकार की कोई भी संकट नहीं आएगा, कोई भी बीमारी आपके घर में नहीं आएगी। आपका घर परिवार बे बे खुशहाल रहेंगे, आपका घर परिवार के लोग हंसी खुशी अपना जीवन व्यतीत करेंगे। मित्रों आपका खेल खत्म करना चाहता है यह इंसान, इसलिए मित्रों चेतावनी दे रहा हूं, समय रहते संभल जाओ, वरना मित्रों यह एक इंसान आपका जीवन को नष्ट कर देगा। जी हां मित्रों, आप सभी को बता दें, यह जो आपका दुश्मन है यह आपको नीचे गिराने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। इसलिए मित्रों यह जानना बहुत जरूरी है कि यह दुश्मन कौन हो सकता है जो आपको बर्बाद करने पर तुले हैं। तो दोस्त मित्रों आप सभी को बता दें, इस पर्ची में पांच नाम निकले हैं जो आपको बर्बाद करना चाहता है, जो आपको कभी भी आगे बढ़ते हुए नहीं देखना चाहते हैं। वह चाहते हैं कि आप हमेशा अपना जीवन गरीबी में व्यतीत करो। इसलिए मित्रों आज का यह ज्योतिष कार्यक्रम शुरू से लेकर अंत तक आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि मित्रों इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो जानकारी मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आप ठीक से समझ लेते हैं तो दुश्मन का बाप भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। जी हां मित्रों, आप सभी को बता दें, ग्रहों का परिवर्तन हो चुका है और आपका कुंडली में शनि ग्रह प्रवेश कर चुका है, जिसके वजह से अगले तीन दिनों तक आपको बहुत ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि मित्रों बाबा के पर्चा में पांच व्यक्ति का नाम निकला है जो आपका जिंदगी बर्बाद करना चाहता है, और यह लोग कोई और नहीं बल्कि आपका अपना ही है, जिसको आप अपना दोस्त मानते हैं। वह आपका दोस्त तो नहीं, दुश्मन है, और इस बात से आप अभी तक अनजान हैं।
जी हां मित्रों, आप सभी को बता दें कि आपका जिंदगी बर्बाद करने के लिए आपका दोस्त और आपका दोस्त का चार दोस्त हैं। ये पांचों मिलकर आपको बर्बाद करने के लिए आपके फोटो पर तांत्रिक क्रियाएं कर रहे हैं। इसलिए मित्रों, मेरा आपसे एक सलाह है कि अगले तीन दिनों तक आप हनुमान जी का पूजा करें, हनुमान जी आपका रक्षा करेंगे। साथ ही मित्रों, अगले तीन दिनों तक आप घर से जब भी बाहर निकले तो अपने अपने माता पिता का आशीर्वाद लेकर निकले, क्योंकि मित्रों, माता पिता का आशीर्वाद भगवान समान होता है और जब भगवान का आशीर्वाद आपके साथ होगा तो दुश्मन चाह कर भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। और साथ ही आपको एक ऐसा गुप्त जानकारी बताएंगे जिस जान कर के आप अपने जीवन में चल रही सभी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं और आने वाले दिनों को खुशहाल बना सकते हैं। मित्रों, अब दुश्मन का जिंदगी समाप्त होने वाला है, दुश्मन का खेल खत्म होने वाला है। जी हां मित्रों, अब दुश्मन का पूरी तरह से खेल समाप्त हो जाएगा। मित्रों, आपको बता दें, दुश्मन ने जो पाप किया है उसका सजा अब आपका दुश्मन को मिलने वाला है। मित्रों, मुझे पता है आपका दुश्मन ने आपको बहुत रुलाया है, इसीलिए अब दुश्मन के साथ यह भयंकर घटना होकर रहेगा। अब दुश्मन को दुनिया का कोई भी ताकत बचा नहीं सकता है। अब दुश्मन का किस्सा खत्म होने वाला है, क्योंकि मित्रों, भगवान शनिदेव महाराज का तीसरा आंख खुल चुका है तथा भगवान शनिदेव महाराज आपका कुंडली में विराजमान कर चुके हैं और आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं। इसलिए मित्रों, अब दुश्मन का मनमानी नहीं चलने वाला है। अब दुश्मन आपके सामने दोनों हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाएंगे। मित्रों, आपको बता दें, जो व्यक्ति आपसे जलते थे, जो व्यक्ति आपकी तरक्की देखकर सहन नहीं कर पाते थे, जो व्यक्ति आपसे बात तक नहीं करते थे, वह व्यक्ति अब आपके आगे पीछे घूमते नजर आएंगे। वह व्यक्ति अब आपकी तरक्की देखकर ताली बजाएंगे, क्योंकि मित्रों, अब आपका किस्मत पूरी तरह से चमकने वाला है। अब आपका किस्मत पूरी तरह से बदलने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, चारों तरफ अब आपका ही चर्चा होगा। पूरे मोहल्ले में मित्रों आपका ही नाम गूंजेगा, आस पड़ोस में आपका ही नाम का चर्चा होगा। जी हां मित्रों, ऐसा भयंकर समय आपके लिए निर्माण हो चुका है। मित्रों, आपको बता दें, आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत किस्मत वाले हैं, जो आपको इतना खास और महत्वपूर्ण समय प्राप्त हुआ है। मित्रों, ऐसा समय बार बार नहीं आएगा, इसलिए इस समय को बर्बाद मत करना। मित्रों, आपको बता दें, आपका जिंदगी में कुछ बड़ा विचित्र घटना होने वाला है। यह घटना आपको हैरान करके रख देगा। मित्रों, आपको बता दें, यह घटना आपको अचंभित कर दे, इसलिए मित्रों हो जाइए तैयार। अब आपका जीवन में बहुत बड़ा और अनोखा घटना होने वाला है। मित्रों, अब आपको एक देवी की कृपा से आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलने वाला है।
अब आपको बहुत सारा पैसा मिलने वाला है। इस देवी की आशीर्वाद से अब आपको जिंदगी में वह सारी खुशियां मिलने वाला है जिसके लिए आप आप सालों से तड़प रहे थे। जिस खुशी के लिए आप सालों से मेहनत करते आ रहे हैं, वह खुशी अब आपको एक झटके में मिलने वाला है। मित्रों, अब इस देवी की आशीर्वाद से आपका भला होने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, इंसान के जीवन में तरह तरह की परेशानी होती रहती है। इंसान को कभी खुशी मिलता है तो कभी गम भी मिलता है, और यही संसार का नियम है। लेकिन मित्रों, जब किसी व्यक्ति पर देवों का देव महादेव जी मेहरबान हो जाते हैं तो उनका जीवन में बहुत बड़ा बड़ा चमत्कार होने लगता है, उनका जीवन में बहुत बड़ा बड़ा परिवर्तन होने लगता है। मित्रों, आपको बता दें, आने वाले समय में आपके साथ ऐसा ऐसा चमत्कार होगा कि आज पड़ोस के लोग देखकर हैरान हो जाएंगे। जी हां मित्रों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, क्योंकि अब आपके जीवन में चमत्कार ही कुछ ऐसा होने वाला है। अब आपके जीवन में बदलाव ही कुछ ऐसा होने वाला है। मित्रों, आज जो बड़ी खुशखबरी आपको बताने जा रहे हैं, उसे सुनने के बाद आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। मित्रों, आपको बता दें, अब विधाता का खेल शुरू होने वाला है और इसका प्रभाव आपका दैनिक जीवन में पड़ने वाला है। इसका प्रभाव से आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। मित्रों, आपको बता दें, अब आपका जीवन में कुछ ऐसा महापरिवर्तन होने वाला है, कुछ ऐसा बड़ा बदलाव होने वाला है जिसे देखकर आपका घर परिवार खुशी से झूम उठेंगे। मित्रों, अब आपका पूरा घर परिवार खुशी से गदगद हो जाएंगे। मित्रों, आपको बता दें, यह एक महत्वपूर्ण घटना अब आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल कर रख देगा। मित्रों, यह घटना आपको करोड़पति बना देगा। इस घटना को होने से अब किसी का बाप भी नहीं रोक सकता है। यह घटना हर हाल में होकर रहेगा। इस घटना को होने से दुनिया का कोई भी ताकत रोक नहीं सकता है, क्योंकि मित्रों, आपके ऊपर कैलाश पर्वत का स्वामी देवों का देव महादेव जी मेहरबान हो चुके हैं और महादेव जी के आशीर्वाद से आपको संसार की सारी खुशियां मिलने वाला है तथा आपकी जीवन की सारी समस्याएं जड़ से खत्म होने वाला है। आपकी जीवन की हर एक परेशानी जड़ से खत्म होने वाला है। यह सब देखकर दुश्मन का खोपड़ी गर्म हो जाएगा। मित्रों, आपको बता दें, अब आपका कुंडली का लेखा जोखा बदल चुका है। अब आपका कुंडली का नया पन्ना खुल चुका है। अब आपका जीवन को एक नया दिशा मिलने वाला है। जी हां मित्रों, अब आपके जीवन में बहुत बड़ा और अद्भुत चमत्कार होने का का संकेत मिल चुका है। इसलिए मित्रों, इस ज्योतिष कार्यक्रम को नजरअंदाज मत करना। मित्रों, यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए और आपके पूरे परिवार के लिए रामबाण साबित होने वाला है। इस ज्योतिष कार्यक्रम को मजाक समझने की भूल मत करना मित्रों। अब आपकी जीवन की सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। बस इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना होगा।
मित्रों, इस ज्योतिष कार्यक्रम को जो आज शुरू से लेकर अंत तक देख लेगा, उसका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। इस बात की मैं गारंटी देता हूं मित्रों, आपकी समय की बर्बादी नहीं होगा। मैं गीता की कसम खाकर कहता हूं मित्रों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर दें। और देवों का देव महादेव जी के जो भी सच्चे भक्त इस ज्योतिष कार्यक्रम को देख रहे हैं, वे सभी लोग नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में 5 बार हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ अवश्य लिखें। बाबा भोलेनाथ का विशेष कृपा आपके एवं आपके पूरे परिवार के ऊपर बना रहेगा। मित्रों, आपको जीवन में जितना ज्यादा दुख तकलीफ हुआ है, उससे 10 गुना अब आपको सुख मिलने वाला है। अब आपको सुख की प्राप्ति होने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, अब आपको इस कलयुग में ऐसी बड़ी भयानक खुशखबरी मिलेगी कि सुनकर आप खुशी से नाचने लगेंगे और पूरे गांव मोहल्ले में मिठाई बांटने लग जाएंगे। जी हां मित्रों, ऐसा भयानक चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। मित्रों, संसार की सारी खुशियां अब आपकी कदमों में होगी। ऐसा ऐसा चमत्कार अब आपके जीवन में होने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, आपका जीवन का संघर्ष अब खत्म होने वाला है। आपका संघर्ष का अंत होने वाला है। मित्रों, आप अपने सपनों के लिए बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना किए हैं। आप अपने सपनों को पूरा करने के लिए बहुत कष्ट झेले हैं, लेकिन मित्रों, अब आपका संघर्ष का, का दिन समाप्त होने वाला है और खुशखबरी का दिन आने वाला है। अब आपका सपना पूरा होने वाला है। मित्रों, आप पिछले कई सालों से जो सपना देखते आ रहे हैं, वह सपना अब आपका एक झटके में पूरा होने वाला है। अब आपका सपना साकार होने जा रहा है और आपका किस्मत बदलने जा रहा है। मित्रों, आपको बता दें, आपकी मेहनत और उम्मीद का फल अब आपको मिलने वाला है। अब आपका मेहनत का फल आपको अवश्य मिलेगा। आप जितना अपने जीवन में परिश्रम किए हैं, उसका फल अब आपको मिलने वाला है। ऐसा समय आपके लिए निर्माण हो चुका है। मित्रों, आपके जीवन में बहुत सारा पैसा आने वाला है और आपका स्थिति मजबूत होने वाला है। आपका दैनिक जीवन में बड़ा बदलाव होने वाला है। अब आपका जीवन पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। अब आपका जीवन पहले से 1000 गुना बेहतर हो जाएगा। जीवन में अब आपको ऐसी खुशी मिलेगी कि आप कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। जी हां मित्रों, आपके जीवन में ऐसा ऐसा भयानक बदलाव होने वाला है। अब आपका बंद किस्मत का दरवाजा खुल चुका है। इसीलिए मित्रों, अब आपको सफलता मिलकर रहेगा। अब चारों तरफ से आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। मित्रों, अगले 72 घंटे तक भूल कर भी यह एक गलती मत करना, अन्यथा मित्रों आपका जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। इसलिए मित्रों, यह एक गलती भूल कर भी मत करना, वरना जिंदगी भर पछताते रहोगे।
मित्रों, आपको बता दें, आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में बहुत महत्वपूर्ण विषय पर बात करने वाले हैं। मित्रों, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं, जो आज इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देख लेगा उसका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा, क्योंकि मित्रों, प्रभु श्री राम जी आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं। साथ ही मित्रों, धन की देवी मां लक्ष्मी आपके घर आ रही हैं। धन की देवी माता लक्ष्मी की चरण आपके घर आंगन में पड़ने वाला है। इसीलिए मित्रों, अब आपका जिंदगी हर हाल में बदल जाएगा। लेकिन मित्रों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से एक महत्वपूर्ण बात कहना चाहता हूं। मित्रों, आपके लिए रोजाना 10 से 15 घंटे लगातार मेहनत करता हूं। उसके बाद आपके लिए इतना खास और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं जो आप लोगों के लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण होता, और इसके लिए आपसे एक भी रुपए चार्ज नहीं करते हैं। आपको बिल्कुल फ्री में इतने खास और महत्वपूर्ण जानकारी दी जाती है। बस आपसे इतना चाहते हैं कि आप लोग हमारे इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें। साथ ही मित्रों, अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाए। मित्रों, आज इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से आपको हर एक जानकारी विस्तार से बताने वाले हैं कि आने वाले दिनों में आपके साथ कौन-कौन सा चमत्कार होने वाला है, कौन-कौन सी खुशखबरी आपको मिलने वाला है, आपके जीवन में जो परेशानी चल रहा है, इन परेशानियों से आपको कब तक छुटकारा मिलेगा, रुपए पैसे की जो दिक्कत आपके जीवन में चल रहा है, यह परेशानी आपका कब तक खत्म होगा, इन सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। मित्रों, आपके जीवन में कौन-कौन सी चीज की कमी है, धन दौलत रुपया पैसा आपके पास क्यों नहीं टिकता है, क्या किसी ने आपका धन दौलत बांध रखा है, क्या किसी ने काला जादू आपके ऊपर कर रखा है जो आपके पास बिल्कुल भी पैसा टिकता नहीं है। आप एक हाथ से पैसा कमाकर लाते हैं, दूसरे हाथ से चला जाता है। आखिर इसका क्या कारण है? किस वजह से आपके जीवन में इतना ज्यादा परेशानी देखने को मिल रहा है? किस वजह से इन तमाम प्रकार की परेशानियों से आप लड़ रहे हैं? क्या धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे रूठ गई है? क्या धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे नाराज हो गई है? और अगर धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे नाराज हो गई है तो आप धन की देवी माता लक्ष्मी को कैसे प्रसन्न कर सकते हैं? इन सभी के बारे में एक एक जानकारी आपको विस्तार से बताने वाले हैं। मित्रों, ऐसा महत्वपूर्ण जानकारी आपको कोई नहीं बताएगा जो आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में महत्वपूर्ण जानकारी आपको बता रहे हैं। मित्रों, मैं इस बात की गारंटी देता हूं, जो व्यक्ति आज इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देख लेगा, उसका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा, उसका जीवन पूरी तरह से खिल उठेगा, क्योंकि मित्रों, भगवान का निराला खेल शुरू हो चुका है, इसलिए अब आपका जीवन में चार चांद लग जाएगा। जी हां मित्रों, इस आपको बता दें, अब आपका किस्मत एक बहुत लंबी छलांग मारेगी। ऐसा भयानक चमत्कार आपके साथ होने वाला है। अब आपका जीवन पहले जैसा बिल्कुल नहीं रहेगा। अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। अब आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुंदर हो जाएगा। मित्रों, आपको बता दें, आप पिछले समय अवधि में जितना ज्यादा दुख तकलीफ झेले हैं, उससे कई गुना ज्यादा आपको सुख की प्राप्ति होने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, असली सुख क्या होता है, इसका महसूस अब आप करेंगे, क्योंकि असली सुखों का आनंद अब आपको मिलने वाला है। लेकिन मित्रों, आपको इस समय अवधि में कुछ विशेष सावधानी बरतनी होगी, कुछ विशेष बातों का आपको ध्यान रखना होगा, जो आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। मित्रों, धन से जुड़ी हर एक समस्या के बारे में आपको बताने वाले हैं कि आखिर आपको धन से जुड़ी समस्या क्यों हो रहा है, किस वजह से आपको धन से संबंधित परेशानी हो रहा है, क्यों आपके पास हमेशा पैसों का किल्लत लगा रहता है। इन सभी के बारे में 100% सटीक जानकारी आपको बताने वाले हैं। इसलिए मित्रों, ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें। मित्रों, आपके जीवन में जो भी परेशान चल रहा है उनसे आपको एक झटके में छुटकारा मिल जाएगा। बस आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई सभी बातों को अच्छे से समझना होगा। फिर देखना मित्रों, आपके जीवन में जो बड़ा बदलाव होगा उससे आस पड़ोस के लोगों में खलबली मच जाएगा, उससे आस पड़ोस के लोगों में टहलका मचने लगेगा। जी हां मित्रों, ऐसा ऐसा चमत्कार अब आपके जीवन में होने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे क्रोधित हो गई है। धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे नाराज हो गई है, सिर्फ आपकी यह एक गलती के कारण। आपकी इस गलती के कारण धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे क्रोधित हो गई है। इसको समय रहते सुधार लीजिए, नहीं तो मित्रों जिंदगी भर पछताना पड़ेगा, जिंदगी भर खून का आंसू बहाना पड़ेगा। इसलिए मित्रों, समय रहते हैं, यह एक गलती सुधार कर लो। धन की देवी माता लक्ष्मी आपके ऊपर प्रसन्न हो जाएगी और आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल कर रख देगी। मित्रों, आपको बता दें, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हिंदू धर्म में यह एक गलती किसी भी व्यक्ति को नहीं करना चाहिए। जो भी व्यक्ति यह एक गलती करता है उनका जीवन का सुख चयन गायब हो जाता है। तो मित्रों, आखिर वह कौन सी गलती है जो किसी भी व्यक्ति को नहीं करना चाहिए, और जो भी व्यक्ति इस गलती को कर चुके हैं वे लोग इस गलती का सुधार कैसे कर सकते हैं, कौन सा उपाय करके अपनी गलती का माफी मांग सकते हैं, इसके बारे में भी हम इस ज्योतिष कार्यक्रम में बात करने वाले हैं। मित्रों, आपको बता दें, बहुत सारे लोग घर में माता लक्ष्मी की तस्वीर रखते हैं और रोजाना माता लक्ष्मी का पूजा करते हैं ताकि उन्हें सुख, समृद्धि और वैभव की की प्राप्ति हो। लेकिन कुछ लोग ऐसा गलती कर बैठते हैं जिसके वजह से उसे सुख, समृद्धि और वैभव की प्राप्ति कभी नहीं होता है। हमेशा उनके जीवन में दुख तकलीफ देखने को मिलता है, हमेशा उनके जीवन में परेशानी देखने को मिलता है। तो मित्रों, वह कौन सी गलती है जो आपको नहीं करना चाहिए? वह कौन सी गलती है जो आप अपने जीवन में करते हैं तो आपको जीवन में तरह-तरह की परेशानी होता है? आइए इसके बारे में जानते हैं। मित्रों, जैसे कि आपको पता होगा, ज्योतिष शास्त्र में मांस मदिरा का सेवन करना वर्जित माना गया है। जो व्यक्ति मांस मदिरा का सेवन करता है उसके जीवन में कभी भी सुख, समृद्धि और वैभव नहीं आता है, क्योंकि मित्रों, जो व्यक्ति मांस मदिरा का सेवन करता है उस व्यक्ति से धन की देवी माता लक्ष्मी रूठ जाती है, उस व्यक्ति से धन की देवी माता लक्ष्मी क्रोधित होती है।